नमस्कार दोस्तों, पितृपक्ष के दौरान कई नियमों का पालन करना होता है। इस समय शुभ व मांगलिक कार्य करना वर्जित माना जाता है। आज के वीडियो में आप जानेंगे कि पितृपक्ष के दौरान हमें क्या खाना चाहिए, क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। ये जो पंद्रह दिन होते हैं ये हमारे पितरों के लिए यानी पूर्वजों के लिए होते हैं। इन दिनों में यदि हमने पितरों को अच्छे से खातिरदारी की, खुश किया और पूजा पाठ किया तो ये पितर हमें हमेशा जीवन भर आशीर्वाद देते रहते हैं। इसलिए ज़रूर कुछ चीज़ों का आप ध्यान रखें इस पितृपक्ष में। ये जानकारी आपके बहुत काम की है। पितृपक्ष या श्राद्ध कर्म में मृत पितरों का पिंडदान, तर्पण और श्राद्ध किया जाता है। इस समय शुभ व मांगलिक कार्य करना वर्जित माना जाता है, तो वहीं कुछ खास चीज़ें खाने के लिए भी मनाही है। हिंदू धर्म में पितृपक्ष का विशेष महत्व होता है। माना जाता है पितृपक्ष में पितृ किसी न किसी रूप में धरती पर आते हैं और भोजन करते हैं। इसलिए पितृपक्ष में मृत पूर्वजों के लिए दान, पिंडदान, श्राद्ध व तर्पण किया जाता है। इससे पितरों के आत्मा को शांति मिलती है और वे आशीर्वाद देते हैं। पितृपक्ष हर साल भाद्रपद माह की पूर्णिमा तिथि से आश्विन माह की अमावस्या तिथि तक होती है। इस साल पितृपक्ष 10 सितंबर 2022 से शुरू हो रहा है, जो 25 सितंबर 2022 तक रहेगी। पितृपक्ष के पूरे 15 दिनों में नियमों का पालन करना है और पितरों का श्राद्ध व पिंडदान भी जरूर करना है। कई बातों को ध्यान में रखने के बावजूद भी हमसे जाने अनजाने में कुछ गलतियां हो जाती हैं, जिससे पितृ नाराज होकर वापस लौट जाते हैं। इसलिए यह जान लें कि पितृपक्ष के दौरान खाने पाने की जो खाने पीने की चीज़ें होती हैं उन किन चीज़ों से परहेज करना चाहिए, क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। वैसे तो सभी जानते हैं कि पितृपक्ष में मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए, लेकिन केवल मांस मदिरा ही नहीं बल्कि खाने पीने की कुछ चीज़ें हैं जिसे पितृपक्ष के दौरान भूल कर भी नहीं खाना चाहिए। पितृपक्ष के दौरान खाने की इन चीज़ों से आपको दूरी बना करके रखना होगा। ये करना बहुत ज़रूरी है। हम जिन चीज़ों को ज़्यादा डीपली नहीं समझते हैं उनके पीछे आध्यात्मिक और वैज्ञानिक दोनों ही कारण होते हैं। हमारी तरक्की के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारे पितर हम पे प्रसन्न हो। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जिस घर में पितर दुखी होते हैं उस घर में नाना प्रकार की प्रॉब्लम्स आती हैं। मैंने एक वीडियो में आप लोगों को बताया भी था, कई तरीके की प्रॉब्लम्स आती हैं जिसमें रोग बीमारी, बच्चों की शादियां नहीं होना, तरक्की नहीं होना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। इसलिए ये पंद्रह दिन हमें मिले हैं, ये ऐसे दिन हैं जिनमें हम अपने पितर को खुश कर सकते हैं। इसलिए इन चीज़ों का आप ज़रूर ध्यान रखिए।
लहसुन प्याज वैसे तो शाकाहारी लोग खा सकते हैं, लेकिन हिंदू धर्म में इसे तामसी भोजन के समान ही माना जाता है, इसलिए कई व्रत और पूजा पाठ में भी लहसुन प्याज का प्रयोग वर्जित माना गया है। पितृपक्ष में भी आप लहसुन प्याज का प्रयोग पंद्रह दिनों तक बिल्कुल भी ना करें। पितृपक्ष में मांसाहारी भोजन पर तो मना ही होती ही है, लेकिन साथ ही कुछ ऐसे शाकाहारी भोजन भी होते हैं जिसे पितृपक्ष में नहीं खाना चाहिए। जैसे इस दौरान आलू, अरबी, मूली और कंद वाली सब्जियों को नहीं खाना चाहिए। इन सब्जियों से बना भोजन पितरों को भी नहीं चढ़ाना चाहिए और न ही ब्राह्मण भोज के लिए इन सब्जियों का प्रयोग करना चाहिए। पितृपक्ष में चना, चने की दाल, मसूर की दाल खाना वर्जित होता है। मसूर की दाल को श्राद्ध कर्म के दौरान भूल कर भी शामिल नहीं करना चाहिए। साथ ही चने से बना सत्तू भी इस दौरान नहीं खाना चाहिए। श्राद्ध कर्म या पितृपक्ष में कच्चे अनाज जैसे कि आटा, चावल, दाल, गेहूं आदि को किसी भी रूप में कच्चा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। आप इसे पकाकर खा सकते हैं, लेकिन इन अनाजों को न ही खुद कच्चा खाएं और ना ही श्राद्ध के दौरान प्रयोग में लाएं। पितृपक्ष में बासी भोजन करना मना ही रहता है। वैसे तो स्वास्थ्य की दृष्टि से भी बासी खाना हानिकारक होता है, लेकिन पितृपक्ष में बासी खाना न तो खुद खाना चाहिए, ना ही किसी और को खिलाना चाहिए। इन दिनों में ऐसे खाने से दूर रहें तो बेहतर है। पितृपक्ष में काले नमक के सेवन पर पूरी तरह प्रतिबंध है। इस दौरान खाने के दौरान काले नमक का प्रयोग भूल कर भी ना करें। पितृपक्ष में मूंग और उड़द की दाल का इस्तेमाल तो कर सकते हैं, लेकिन इस दौरान मसूर की दाल का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। और श्राद्ध पक्ष में भी मसूर के दाल को ना तो खाना चाहिए, ना ब्राह्मणों को खिलाना चाहिए। दोस्तों, हिंदू धर्म में पितृपक्ष बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है और जो पितर आपके परलोक जा चुके हैं, अपने पूर्वजों को, अपने परिवार के सदस्यों को याद करते हुए पूरे विधि विधान से श्राद्ध कर्म जरूर करना चाहिए। घर के वो बड़े बुजुर्ग जो परलोक जा चुके हैं, उनका धन्यवाद करने के लिए आप पंद्रह दिनों में ये बेहद काम करेंगे और ये बेहद पवित्र दिन होते हैं। इस दौरान कई परहेज हैं जो मैंने आपको बता दिए। ये सावधान आपके पूर्वजों को प्रसन्न करने का ये बहुत ही अच्छा और आसान उपाय है। वैसे तो आगे के वीडियोस में मैं और बहुत सारे सरल उपाय लेकर आने वाली हूँ जो इन पंद्रह दिनों में आपको करना होगा।
लेकिन पितृपक्ष क्योंकि अब शुरू हो रहे हैं कल से, तो आपको इन उपाय को कल से ही ध्यान रखना होगा। पितृपक्ष में खान पान का विशेष महत्व होता है। आप ब्राह्मणों को भोजन कराना कभी भी ना भूलें। जब कभी आप किसी ब्राह्मण को भोजन कराएं तो दान दक्षिणा जरूर दें। कुछ न कुछ द्रव्य दान यानी कि पैसे से दान जरूर करें। पितृपक्ष में इन चीज़ों को भूल करके भी आप नहीं खाएं। ऐसी मान्यता है कि जो कुछ भी भोजन आप ब्राह्मणों को खिलाते हैं वह सीधा आपके पूर्वजों तक पहुंचता है। ब्राह्मण को भोजन कराए बिना श्राद्ध का विधान पूर्ण नहीं होता, लेकिन भोज कराते समय कोई भी कमी रह जाती है तो पितृ नाराज होकर लौट जाते हैं। ये पितृ नाराज ना हो इस बात का विशेष ध्यान रखें। यदि पितर नाराज हो जाते हैं तो इसके परिणाम स्वरूप कई परेशानियों का सामना करना पड़ जाता है। हमने देखा है अपने जीवन में कि जिनके घर में पितर नाराज होते हैं उनके यहाँ कोई भी मांगलिक कार्य नहीं हो पाता है। इसलिए इन बातों का विशेष ध्यान रखिए। हर दिन हाथ जोड़कर अपने पितरों से आशीर्वाद मांगिए और उनका शुक्रिया कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।